So hi guys, welcome to the video. तो आज के हमारे वीडियो में हम इंडिया के लॉजिस्टिक सेक्टर में प्रेजेंट एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे जो कि अपने बिजनेस सेगमेंट में एक मार्केट लीडर होने के बावजूद इस कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने टॉप से आज के टाइम 40% डाउन है। और इसके पीछे का रीजन है कि कंपनी अभी तक कंसिस्टेंट बेसिस पे नेट प्रॉफिटेबल नहीं है। बट बावजूद इसके अगर आप डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस को देखो तो वो लगातार इस कंपनी में अपनी शेयर होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं, बिकॉज उनको इस कंपनी में कुछ ऐसा दिखा जो कि आज से पहले उन्हें Zomato की केस में देखने को मिला था। And as we all know कि Zomato भी काफी टाइम तक लॉसेस में होने के बाद आज के टाइम इस स्टॉक ने पिछले एक सालों में मोर देन 250% के रिटर्न दिए हैं। सो आज के हमारे वीडियो में मैं सबसे पहले आपको इंडिया के पूरे ही लॉजिस्टिक्स सेक्टर के मैक्रोस के बारे में एक्सप्लेन करूंगा। सेकेंडली मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया के लॉजिस्टिक्स सेक्टर का जो बिजनेस मॉडल है वो वर्क किस तरह करता है। और थर्डली मैं आपको इस कंपनी और उसके बिजनेस में चल रहे कुछ ऐसे रिसेंट डेवलपमेंट्स के बारे में बताऊंगा जिसके चलते मुझे ऐसा लगता है कि आगे आने वाले टाइम में इस कंपनी में आपको काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। बट बिफोर दैट मैं आपको बता दूं, ये वीडियो मैं केवल एक इन्फॉर्मेटिव पर्पज से आपको बता रहा हूं और मेरा कोई भी मोटो नहीं है कि मैं आपके बाइंग या सेलिंग डिसीजन को किसी भी तरीके से इन्फ्लुएंस करूं। तो प्लीज़ इस वीडियो को केवल एक एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से ही देखिएगा और फर्दर अपनी रिसर्च करिएगा बिफोर आप कोई भी बाइंग या सेलिंग डिसीजन लो। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ उस बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं मैक्रोज को समझने से। तो देखिए, इंडिया की जीडीपी ग्रोथ आज के टाइम 7% या उससे तेजी से ही हो रही है। इसके कंपैरिजन में आप इवन डेवलप्ड नेशन को भी देख लो तो उनका जो जीडीपी है वो इंडिया के कंपैरिजन में काफ़ी स्लो ग्रोथ हो रहा है। अब जो लॉजिस्टिक सेक्टर है वो एक ऐसा सेक्टर है जो कि डायरेक्टली लिंक है किसी भी कंट्री के जीडीपी ग्रोथ से, बिकॉज अगर जीडीपी ग्रो होगी यानी उस कंट्री में डिमांड और सप्लाई का इंक्रीज होगा, और उसको फुलफिल करने के लिए और गुड्स एंड सर्विसेज को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए जो लॉजिस्टिक सेक्टर है उसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल रहता है। अब अगर आप वर्ल्ड वाइड इस पूरी ही लॉजिस्टिक इंडस्ट्री का ग्रोथ पोटेंशियल देखो तो अंटिल 2022 ये पूरी ही इंडस्ट्री 7.98 ट्रिलियन डॉलर्स की थी और ऐसा एक्सपेक्टेड है कि ये बढ़ के 2030 तक 18 ट्रिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की हो जाएगी, जो कि 10.7% की सीएजीआर ग्रोथ है, जो कि अपने आप में काफ़ी फैंटास्टिक है। वहीं पर अगर आप बात करो इंडिया के लॉजिस्टिक मार्केट की, तो हमारे यहाँ बढ़ती हुई जीडीपी, राइजिंग इनकम लेवल और B to C businesses like e commerce businesses की ग्रोथ की वजह से हमारे यहाँ भी जो लॉजिस्टिक मार्केट है आज के टाइम काफ़ी तेजी से ग्रो कर रहा है। बट पास्ट में इंडिया के लॉजिस्टिक मार्केट में एक प्रॉब्लम रही है और वो ये है कि ये हमेशा से अनऑर्गेनाइज प्लेयर्स के थ्रू डोमिनेटेड रहा है। और उसका रीज़न ये है कि जीएसटी के इंप्लीमेंटेशन से पहले हर जो स्टेट थे उसके अलग-अलग टैक्स स्ट्रक्चर्स हुआ करते थे, जिस वजह से जब कोई गुड्स और सर्विसेज एक स्टेट से दूसरी जगह पर ट्रांसफर किया जाता था तो उस केस में कंपनी को काफ़ी ज़्यादा पेपर वर्क करना पड़ता था। बट वहीं पर जीएसटी के इंप्लीमेंटेशन के बाद से ये जो पूरा ही मार्केट है ये अनऑर्गेनाइज प्लेयर्स से आज के टाइम ऑर्गेनाइज प्लेयर्स पे शिफ्ट हो रहा है। And apart from this we all know कि आज के टाइम इंडिया का फोकस है कि हम एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बन पाए एंड इस पूरे हब बनने के केस में लॉजिस्टिक का स्ट्रॉन्ग होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज पास्ट में इंडिया का प्रॉब्लम ये रहा है कि हमारे यहाँ जो लॉजिस्टिक कॉस्ट रही है as compare to our GDP वो थर्टीन टू फोर्टीन परसेंट की रही है। और अगर इसी कॉस्ट को आप बाकी कंपेयर करते हो डेवलप्ड नेशन से, तो वहाँ पर ये कॉस्ट सेवन, एट या नाइन परसेंट की होती है मैक्सिमम। अब इससे होता ये है कि क्योंकि हमारे लॉजिस्टिक कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा है, तो जो भी कंपनीज हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डालने का सोचती भी है, उनकी केस में प्रॉब्लम ये आता है कि उन्हें अपनी गुड्स या सर्विसेज एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करने में काफ़ी ज़्यादा कॉस्टिंग पड़ती है ज़्यादा as compare to other countries, and इसकी वजह से उनके जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो इम्पैक्ट होते हैं। दूसरी तरफ वो जो उसको हाई कॉस्ट पर भेजते भी है, उनको इस भेजने के बाद भी उस पर काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। और इन सारे ही हैसल से बचने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो कंपनीज है इंडिया में अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट स्टैब्लिश करने से आज तक डरती हैं। पर पिछले कुछ टाइम में इंडिया के रेल और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के इंप्रूवमेंट की वजह से आज के टाइम हमारी लॉजिस्टिक कॉस्ट भी नीचे आना स्टार्ट हो गई है, बट स्टिल इसमें इंप्रूवमेंट का काफ़ी ज़्यादा स्कोप है। जहाँ पर अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूँ तो अगर आप रोड ट्रांसपोर्ट का केस देखो तो आज भी हमारे केस में जो रोड ट्रांसपोर्ट है उसमें जो 35% टाइम जो ट्रक्स चलते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए वो खाली चलते हैं, जो कि हमारे इस पूरे ही सिस्टम की इनएफिशिएंसी दिखाता है। तो अब सेकेंडली हम आते हैं इस पूरे ही लॉजिस्टिक मार्केट के बिजनेस स्ट्रक्चर के ऊपर। तो अगर आप इस पूरे ही लॉजिस्टिक मार्केट को देखोगे तो इसमें सबसे पहला आता है डोमेस्टिक एयर एक्सप्रेस ट्रांसपोर्ट, जहाँ पर जो भी हम डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स वगैरह के थ्रू लॉजिस्टिक ट्रांसपोर्ट करते हैं। और यहाँ पर जो एक्सप्रेस वर्ड है उसका मतलब है कि जो भी ट्रांसपोर्टेशन कम टाइम में किया जाता है। सेकंड आता है हमारा रेल ट्रांसपोर्टेशन, थर्ड आता है हमारा रोड ट्रांसपोर्टेशन, फोर्थ आता है हमारा क्रॉस बॉर्डर ट्रांसपोर्टेशन, जहाँ पर हम दूसरी दूसरी कंट्रीज में लॉजिस्टिक ट्रांसफर करते हैं। और फोर्थ आता है हमारा वेयर हाउस और सप्लाई चेन मैनेजमेंट, जहाँ पर जो वेयर हाउस वगैरह है और जो पूरी ये सप्लाई चेन है एक प्रोडक्ट को दूसरी जगह पहुंचाना, इसका मैनेजमेंट। जहाँ पर अगर आप रोड ट्रांसपोर्ट में देखो तो फर्दर कुछ पार्ट्स आते हैं, जिसमें एक आता है एक्सप्रेस पार्सल डिलीवरी, जो कि कम टाइम यानी दो या तीन दिन में डिलीवर करिए जाते हैं पार्सल्स, वो इस केस में आता है। सेकंड आता है पार्ट ट्रक लोड, जहाँ पर एक से दो या तीन कंपनीज एक पर्टिकुलर ट्रक को लेती हैं, उसमें अपना अपना जो पार्सल है उसको ट्रांसफ़र कराती हैं और उनको जो कॉस्टिंग पड़ती है वो उस पार्सल के वेट के अराउंड पड़ती है। इससे एक ही ट्रक का यूज़ करने की वजह से दो से तीन जो कंपनीज होती हैं उनके लिए कॉस्ट डिवाइड हो जाता है, उनको जो ट्रांसपोर्टेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव पड़ता है। थर्ड हमारा आता है इसी केस में ट्रक लोड, जहाँ पर एक कंपनी एक पर्टिकुलर ट्रक असाइन करती है एंड उसके थ्रू अपना पार्सल डिलीवर करती है। ना अब अगर आप इंडिया के लॉजिस्टिक मार्केट में ये जो डिफरेंट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है इनका मार्केट शेयर देखो तो हमारा पूरा ही मार्केट तीन सेगमेंट्स के थ्रू डोमिनेटेड है, जिसमें सबसे पहला आता है वाटर ट्रांसपोर्ट, जिसका market share total logistic transport में केवल 7.6% है। सेकंड आता है रेल ट्रांसपोर्ट, जिसका मार्केट शेयर करंट में 32.10% है। और थर्ड आता है सबसे लार्जेस्ट रोड ट्रांसपोर्ट, जहां पर आज हमारे इंडिया में more than 60% of the logistic transportation है वो बाय रोड होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इंडिया में जो रोड ट्रांसपोर्टेशन का मार्केट है वो सबसे ज़्यादा है और बाकी सारे लॉजिस्टिक मार्केट को डोमिनेट करता है। और उसका रीज़न ये है कि पिछले कुछ टाइम में इंडिया का जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी तेज़ी से इंप्रूव हुआ है और जिस कंपनी के बारे में हम आज अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं वो भी इसी रोड ट्रांसपोर्टेशन के मार्केट में ही वर्क करती है। अब फर्दर मैं आपको इस मार्केट के बारे में फर्दर डिटेल्स बताऊं तो इसमें दो तरह के मॉडल्स वर्क करते हैं।
जिसमें सबसे पहला आता है हब एंड स्पोक मॉडल और सेकंड आता है point to point model. Now वैसे तो ये दोनों ही मॉडल्स रोड ट्रांसपोर्टेशन के अंदर ही आते हैं, पर इन दोनों के अपने अपने मेरिट्स और डीमेरिट्स हैं। जहां पर सबसे पहले अगर आप हब एंड स्पोक मॉडल को देखोगे तो मान के चलिए एक किसी सिटी के या किसी एरिया के अलग अलग पॉइंट से लॉजिस्टिक ट्रांसफर होने हैं, तो सबसे पहले वहाँ के जो लोकल वेयर हाउस है वहाँ से वो छोटे छोटे ट्रक्स में, यानी टेन टन के जो ट्रक्स है उसके थ्रू ट्रांसफर होकर एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आएंगे, जिसको कि हम लोग मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बोलते हैं। वहाँ से फर्दर उन सारे जो लॉजिस्टिक्स है उनको एक बड़े थर्टी टन के ट्रक में या फिर रेल्स के थ्रू ट्रांसफर किया जाएगा बड़े दूसरे मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क तक, एंड वहाँ से फर्दर वो जो सारे लॉजिस्टिक्स है उनको सेपरेट करके छोटे छोटे टेन टन के ट्रक्स में फिर से लोड किया जाएगा, उनको अपने अपने जो एरिया है उनके जो मेजर वेयर हाउस है उन तक ट्रांसफर किया जाता है। अब ये जो पूरा ही मॉडल है ये पॉइंट टू पॉइंट मॉडल के कंपैरिजन में ज़्यादा इफेक्टिव होता है और उसमें पच्चीस परसेंट तक कम कॉस्टिंग लगती है। पर इसके कंपैरिजन में अगर आप पॉइंट टू पॉइंट मॉडल को देखोगे तो ये काफ़ी ज़्यादा टाइम सेविंग होता है, बिकॉज यहाँ पर डायरेक्टली एक पॉइंट जहाँ से लॉजिस्टिक ट्रांसफर होना है उसको वो ट्रक छोटे छोटे टेन टन के ट्रक में डायरेक्टली उस दूसरे वेयर हाउस तक ले जाता है जिसके एरिया के पास वो जो पार्सल है वो डिलीवर होना है। इसके केस में भले ही पच्चीस परसेंट कॉस्टिंग ज़्यादा लगे, पर इसमें जो टाइमिंग होती है वो बहुत कम लगती है। एंड इसी टाइमिंग की सेव होने की वजह से जो majority of the e commerce website होती है वो इस पॉइंट टू पॉइंट मॉडल का ही यूज़ करते हैं, और जो हमारी कंपनी भी है वो भी मेजरली इसी पॉइंट टू पॉइंट मॉडल के ऊपर वर्क करती है। इसके बाद हम आते हैं अपने वीडियो के थर्ड पार्ट पे, जहाँ पर मैं आपको इस स्टॉक और इसके बिजनेस के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। बट बिफोर दैट मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप एक स्लाइटली मोर एक सीरियस काइंड ऑफ इन्वेस्टर हो और इस तरह के अंडर वैल्यू स्टॉक्स के बारे में टाइम टू टाइम एनालिसिस चाहते हो एंड इवन ये जानना चाहते हो कि मैं कौन से स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, तो इसके लिए आप कंसिडर कर सकते हो हमारे चैनल की मेंबरशिप कम्युनिटी को ज्वाइन करने का, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। सो, हमारी इस कंपनी का नाम है डेल्हीवरी, जो कि रिसेंटली ट्वेंटी ट्वेंटी टू के जून में ही अपना आईपीओ लेके आई थी और राइट now कंपनी का जो मार्केट कैप है वो अराउंड थर्टी थाउजेंड करोड़ का है। अब यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंपनी केस में इसका जो स्टॉक प्राइस है वो अपने टॉप से लगभग फोर्टी परसेंट डाउन है और अभी तक कंपनी कंसिस्टेंट बेसिस पर प्रॉफिटेबल नहीं हुई है। अब यहाँ पर आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ सकता है कि यार इस पूरे ही एक्सप्रेस डिलीवरी और रोड ट्रांसपोर्टेशन का जो मार्केट है इसमें तो और भी कंपनीज वर्क करती हैं, फॉर एग्जांपल ब्लू डार्ट हो गया या अदर ई कॉम एक्सप्रेस जैसी कंपनीज, और ये कंपनीज तो आप देखोगे तो नेट बेसिस पर प्रॉफिटेबल भी है। फिर मैंने एक ऐसी इंडस्ट्री जो कि अपने आप में ten point eight seven percent की सी ए जी आर से ग्रो कर रही है, उसमें एक ऐसी कंपनी को क्यों चूज किया जो अभी तक प्रॉफिटेबल नहीं हो पाई है। तो देखिए वैसे तो इसके पीछे के कई सारे रीजंस हैं, पर अगर मैं आपको कुछ मेजर रीजंस बताऊं तो उसमें सबसे पहला रीजन तो यही आ जाता है कि भले ही जो ब्लू डार्ट जैसी कंपनीज हैं ये डिलीवरी से काफ़ी ज़्यादा पुरानी है और केवल एक्सप्रेस डिलीवरी के मार्केट में वर्क करती हैं, बट स्टिल आज के टाइम अगर आप मार्केट शेयर वाइज देखोगे तो डिलीवरी एक्सप्रेस डिलीवरी के मार्केट में सबसे बड़ा मार्केट शेयर होल्ड करता है, बिकॉज ये जो पूरा ही इसका सेगमेंट है ये काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट है इन सारी कंपनी से कंपैरिजन में। और अगर आप डिलीवरी का पूरा ही बिजनेस ब्रेकआउट देखोगे तो आज के टाइम डिलीवरी के केस में इनका जो एक्सप्रेस डिलीवरी से मार्केट शेयर आता है वो सिक्सटी टू परसेंट आता है, और इसी एक्सप्रेस पार्सल डिलीवरी के अंदर ये जो ई कॉमर्स वगैरह वेबसाइट है ये सारा इसी का यूज़ करती है। सेकेंडली इनका जो पार्ट ट्रक लोड से बिजनेस आता है वो नाइनटीन परसेंट आता है, सप्लाई चेन सर्विसेज से टेन परसेंट आता है, ट्रक लोड सर्विसेज से सेवन परसेंट आता है, और जो क्रॉस बॉर्डर सर्विसेज है उससे बाकी का इनका बचा हुआ बिजनेस आता है। तो आप देख सकते हो कि जो पूरा ही डिलीवरी है, इसके केस में इनका जो बिजनेस सेगमेंट है काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है और एक पर्टिकुलर किसी मीन्स पर डिपेंडेंट नहीं है। और इसके बाद सेकंड रीजन ये है कि ये जो पूरी ही इंडस्ट्री है ये इकोनॉमी ऑफ स्केल पे वर्क करती है, यानी इधर जिस कंपनी का साइज जितना ज़्यादा बड़ा होगा उसको फर्दर उतने ही ज़्यादा एडवांटेजेस मिलेंगे। इसका भी अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो फॉर एग्जांपल डिलीवरी का अगर आप केस देख लो तो इनके केस में क्योंकि ये एक्सप्रेस पार्सल डिलीवरी के अलावा भी दूसरे सेगमेंट्स में भी वर्क करते हैं, इसीलिए इनका जो मार्केट साइज है वो ब्लू डार्ट जैसी कंपनी के कंपैरिजन में ज़्यादा बड़ा है। अब मार्केट बड़ा है यानी इनके पास ज़्यादा वेयर हाउसेज हैं, ज़्यादा एम्प्लॉयज़ हैं और ट्रक्स वगैरह का भी ज़्यादा बड़ी फ्लीट्स हैं। इसकी वजह से इनकी जो पूरी प्रोसेसेस हैं ये ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंट कर पाते हैं और कम टाइम में एक लॉजिस्टिक आइटम को दूसरी जगह ट्रांसफर कर पाते हैं। एंड इसी के चलते कंपनी ने अपने रिसेंट क्वार्टरली रिजल्ट्स में ईयर एंड ईयर 13% की ग्रोथ दिखाई है रेवेन्यू में, जहाँ पर आप सेक्शन वाइज देखोगे तो एक्सेल पार्सल रेवेन्यू में 12% की ईयर एंड ईयर ग्रोथ देखने को मिली है, पार ट्रक लोड में 31% की ईयर एंड ईयर ग्रोथ देखने को मिली है रेवेन्यू में, ट्रक लोड में 40% की ईयर एंड ईयर रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिली है, क्रॉस बॉर्डर सर्विस में ईयर एंड ईयर 48% की ग्रोथ देखने को मिली है और lastly supply chain service revenue में केवल 1% की ग्रोथ देखने को मिली है। इसके बाद थर्ड रीजन आता है डिलीवरी का एक टेक्नोलॉजी ड्रिवन कंपनी होना, जहां पर इनके पास डिफरेंट डेटाज और सॉफ्टवेयर की मदद से कंपनी अपने सारे ही ऑपरेशंस को काफ़ी स्मूथली हैंडल करती है, जहां पर इनकी 80 प्लस सॉफ्टवेयर की मदद से ये अपने बिजनेस के हर एक कंपोनेंट, फॉर एग्जाम्पल वेयर हाउस हो गया, सप्लाई चेन मैनेजमेंट हो गया, लॉजिस्टिक मैनेजमेंट हो गया, या इवन ड्राइवर्स के मैनेजमेंट को भी सारा ही सॉफ्टवेयर की मदद से कर लेते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो की शुरुआत में बताया था कि इंडिया में जो रोड ट्रांसपोर्ट है उसके केस में जो लॉजिस्टिक का मार्केट है उसमें 35% टाइम जो ट्रक्स होते हैं वो खाली मूव करते हैं ड्यू टू इनएफिशिएंसी। पर बिकॉज कंपनी के पास एक डेटा की काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैकिंग है, वो इस पूरी एफिशिएंसी को काफ़ी अच्छे से मैनेज भी कर रही है और कम भी कर रही है। अब हम आते हैं अपने वीडियो के लास्ट पार्ट पे, जहां पर मैं आपको Zomato के फाइनेंशियल्स और इवन डिलीवरी के फाइनेंशियल्स को आपस में कंपेयर करके दिखाऊंगा और ये चीज़ आपको शो करने की कोशिश करूंगा कि कैसे डिलीवरी आज उसी पाथ पे चल रही है जिस पाथ पे कभी Zomato चला करती थी और जिसके बाद Zomato के स्टॉक प्राइस ने एक साल के अंदर 250% के रिटर्न दिए थे। तो यहाँ पर अगर आप Zomato का केस देखो तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी के केस में जो मेजर रैली स्टार्ट हुई थी वो मार्च 2023 के मंथ में स्टार्ट हुई थी। इसी ड्यूरेशन के बीच में अगर आप कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट देखोगे तो आपको दिखेगा कि यार मार्च 2023 के मंथ में तो कंपनी के नेट प्रॉफिट्स नेगेटिव में थे, यानी कंपनी लॉसेस कर रही थी। पर इवन अगर आप इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो कंपनी के लॉसेस करने के बावजूद कंपनी में सितंबर के ही मंथ से जो डी आई एज है उन्होंने अपनी होल्डिंग को बड़े लेवल पर स्टार्ट कर दिया था बढ़ाना। और उसके पीछे का रीजन अगर मैं आपको बताऊं तो आप वापस से अगर क्वार्टरली रिजल्ट्स पे आओगे तो आपको दिखेगा कि कंपनी की इसमें इनकी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स थे और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थे वो लगातार इंप्रूव हो रहे थे, जहां पर इनके जो लॉसेस थे वो लगातार डिक्रीज हो रहे थे और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इंप्रूवमेंट हो दिखा रहे थे। इसके अलावा अगर आप अदर पैरामीटर्स देखो लाइक कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ, तो आपको समझ में आएगा कि ट्रेलिंग 12 मंथ में कंपनी ने 133% की कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ दी है और इनकी जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ थी वो भी पिछले ट्वेल्व ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में काफ़ी अच्छी इंप्रूव हुई है। इसके अलावा एक और पॉजिटिव चीज़ ये थी कि कंपनी के केस में आप देखोगे कि इनका जो मार्च 2024 वाला ईयर था, उनकी जो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ है वो इस ईयर में पहली बार पॉजिटिव हुए हैं। और इसके अलावा इन सारी ही चीज़ों को देखते हुए डी आई ने अपनी जो होल्डिंग है वो कंपनी के प्रॉफिटेबल होने से काफ़ी पहले ही स्टार्ट कर दी थी बढ़ाना, जिस वजह से उन्हें एक साल के अंदर 250% से भी ज़्यादा रिटर्न मिले। इसके अगेंस्ट अगर आप पब्लिक की होल्डिंग देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि इस पूरे ही ड्यूरेशन में कंपनी में पब्लिक लगातार अपनी होल्डिंग बेचती जा रही थी और इवन कंपनी के जब ऑल टाइम हाई कंपनी ने लगाया उस ड्यूरेशन में अगर आपको लग रहा है कंपनी में कंपनी में पब्लिक जो 28% की होल्डिंग रखी है तो इसको अगर आप फर्दर रिड्यूस करोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि ओवरऑल कंपनी की जो होल्डिंग है उसमें कंपनी में केवल जो पब्लिक है उसकी होल्डिंग 7 से 8% की ही है और मेजर जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है उनकी होल्डिंग है कंपनी में। अब इसके अगेंस्ट अगर आप डिलीवरी के फाइनेंशियल्स देखो तो आपको इधर कुछ सिमिलरिटी नजर आएंगी, जहां पर सबसे पहले अगर आप क्वार्टरली रिजल्ट्स पे देखोगे तो आपको समझ में आएगा इस कंपनी के केस में भी कंपनी जो अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स है उनको लगातार रिड्यूस कर रही है और उनकी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है उनको भी काफ़ी अच्छा इंप्रूव कर रही है। पर यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि, अ, Zomato के कंपेरिजन में ये जो डिलीवरी है इसके केस में इनके जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है ये काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहे हैं। और इसके पीछे का रीज़न आपको समझना पड़ेगा कि ये जो कंपनी है ये अनलाइक Zomato एक काफ़ी अलग सेगमेंट में वर्क करती है, जहाँ पर आपको इकोनॉमी वाइज ग्रोथ या कभी-कभी डी ग्रोथ भी देखने को मिलती है। तो इस केस में आपको हमेशा ये फ्लक्चुएशन का रिस्क तो रहेगा, तो उसको हमेशा कंसीडर करके रखिएगा। अब यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि Zomato की तरह इधर भी ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन लगातार इंप्रूव हो रहे हैं, जहाँ पर आप दिसंबर और मार्च के क्वार्टर में अगर आप देखोगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी पॉजिटिव हो चुके हैं और इवन ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इस केस में पॉजिटिव हो चुके हैं। अगर आप कंपनी के नेट प्रॉफिट को देखोगे तो आपको नेट प्रॉफिट समझ में आएगा कि दिसंबर के क्वार्टर में पॉजिटिव हो गए थे, बट यहाँ पर फिर से इसलिए नेगेटिव हुए हैं क्योंकि सेल्स ग्रोथ जो है कंपनी की वो मार्च के क्वार्टर में नहीं हुई है, जो कि सारी ही लॉजिस्टिक कंपनी के केस में इनका जो क्वार्टर फोर होता है वो काफ़ी टफ माना जाता है। इसके अगेंस्ट अगर आप बाकी पैरामीटर्स देखो लाइक कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ, तो वो भी ट्रेलिंग 12 मंथ में 78% की रही है, जो कि काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं। इसके अगेंस्ट जो एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको Zomato केस में दिखाया था वो मैं इधर भी दिखाता हूँ कि अगर आप कंपनी का कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ देखोगे तो इनके मार्च 2024 के ईयर में जो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ है ये पॉजिटिव हो चुका है, जो कि काफ़ी अच्छा पॉइंट होता है किसी भी कंपनी के लिए। इसके अगेंस्ट अगर आप इधर भी शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो इधर भी डी आई आईज आपको कंसिस्टेंट लेवल पे बड़े लेवल पे अपनी होल्डिंग बढ़ाते हुए देखने को मिलेंगे। और इवन अगर आप पब्लिक की होल्डिंग देखोगे तो ऊपर से तो आपको देखने को मिल रहा है वो रिड्यूस हो रही है, और इवन आपको जो 16% की होल्डिंग दिख रही है इसमें भी अगर आप फर्दर देखोगे तो इसमें 16% में भी काफ़ी बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स अपनी होल्डिंग रखे हुए हैं, यानी नॉर्मल जो पब्लिक है उनके हाथ में कंपनी की काफ़ी कम स्टेक्स हैं। अब देखिए डिलीवरी के केस में हमें ये तो देखने को मिल रहा है कि कंपनी के operating profit margin, cash flow from operating activities और उनकी जो डी आई की बढ़ती हुई होल्डिंग है ये चीज़ शो करती है कि कंपनी केस में जल्दी हमें एक टर्न अराउंड देखने को मिल सकता है। पर यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि जो भी ऐसी कंपनीज होती हैं जो कि लॉसेस से प्रॉफिट की तरफ टर्न अराउंड कर रही होती हैं, इसमें हमें काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिटर्न्स तो देखने को मिलते हैं, पर इधर हमें रिस्क भी उतना ही बड़ा देखने को मिलता है। बिकॉज अगर थोड़ा भी कंपनी के बीच में कुछ ऊपर नीचे होता है तो उस केस में कंपनी में एक बहुत बड़ा ड्रॉप हमें देखने को मिल सकता है। जहाँ पर अगर आप देखोगे तो रिसेंटली क्योंकि कंपनी के जो क्वार्टर फोर है उनके जो रिजल्ट्स हैं वो फेवरेबल नहीं आए थे, तो आप देख पा रहे हो कंपनी केस में एक ही दिन में हमें एक टेन परसेंट का फॉल देखने को मिला था। तो आपको कंपनी के केस में इस तरह के जो रिस्क है उनको भी कंसीडर करके चलना है। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर आप ये जानना चाहते हो कि इन पूरे ही इलेक्शंस का चार जून के बाद हमारे मार्केट्स पे क्या और कैसे इंपैक्ट पड़ेगा, तो उसके लिए आप स्क्रीन पे दी वीडियो को क्लिक कर सकते हो। And also do check out our membership community. और आपको वीडियो यहाँ तक पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू. हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।